Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर आ गए हम अपनी बसंत बुक का सत्रहवां चैप्टर Baaz Aur Saanp. Baaz Aur Saanp ये जो कहानी है ये लिखी है निर्मल वर्मा जी ने। तो निर्मल वर्मा जी ने इस कहानी में हमको बताया है कि ये दो अलग-अलग तरीके के प्राणी हैं, इनका रहन सहन सब कुछ अलग है और इनकी सोच भी किस हद तक अलग है, हम ये इस पाठ के अंदर देखेंगे। ये पाठ हमें कई चीज़ें बताता है कि माना व्यक्ति जितना भी चोटिल या घायल हो मगर उसके साहस में कमी नहीं आनी चाहिए, यानी उसको अपनी आखिरी सांस तक हिम्मत बनाकर लड़ते ही रहना चाहिए, चाहे जैसा भी परिस्थिति क्यों ना हो। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। ये पाठ हमें क्या बता रहा है, क्या समझा रहा है और क्या घटित हो रहा है इस कहानी के अंदर। तो पाठ शुरू होता है। इस पाठ में दो प्राणियों के जीवन, दो प्राणी हमारा यानी कि एक बाज और एक सांप, दो प्राणियों के जीवन एवं उनके जीने और सोचने के ढंग का वर्णन है कि कैसे वो सोचते हैं, कैसे जीते हैं। पहला प्राणी बाज, जो साहस का प्रतीक है। हम सभी जानते हैं बाज साहस का प्रतीक है। बहुत अच्छा साहसी पक्षी होता है वो, बहुत अच्छी निगाह रखता है, बहुत अच्छा शिकारी होता है। अपनी जान की परवाह किए बिना आसमान की ऊंचाइयां नापता है। वह स्वतंत्रता को अपनी जान से बढ़कर चाहता है, मतलब उसकी जो खुद की आज़ादी है उसे सबसे ज़्यादा पसंद करता है, उससे ज़्यादा उसके लिए कोई भी अहम नहीं है, इवन उसकी खुद की जान भी उसके लिए अहम नहीं है। दूसरा प्राणी सांप अपनी नर्म, नम एवं अंधेरी खोखल तक ही सीमित रहता है। तो यानी कि जहाँ पर वो रहता है वो जगह नम होती है, अंधेरी होती है। सांप हमेशा छुप कर रहता है और नमी वाली जगह में रहना पसंद करता है। बाज का साहस उस कायर प्राणी में भी साहस भर देता है। तो बाज जो है ना, इस कहानी में बताया है कि बाज का जो साहस है वो सांप, सांप जो एक कायर जिसको बोला जाता है, उसमें भी साहस भर देता है। चलिए देखिए कहानी कैसे शुरू हो रही है। कहानी शुरू होती है, समुद्र के किनारे ऊंचे पर्वत की अंधेरी गुफा में एक सांप ने अपना वास बना रखा था। समुद्र की लहरें चमकती, झिलमिलाती और चट्टानों से टकराया करती थी। तो क्या था, एक खो टाइप की थी, उसके अंदर सांप रहता था। तो समुद्र की लहरें आती थी, उससे टकराती थी, वापस जाती थी, जिससे वो जिस खो के अंदर रह रहा था उसमें नमी बनी रहती थी। अब उसके अंधेरा रहता था, अंधेरे से बाहर रोशनी में जब देखने से क्या होता था, चमकती है लहरें, क्या होती हैं, उठती है ना, सफ़ेद सफ़ेद हो जाती है, तो वो चमकती होती हैं। तो वही चीज़ बताया कि चमकती, झिलमिलाती और चट्टानों से टकराया करती थी। पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी बहती थी। पर्वत की जो अंधेरी घाटियां थी, घाटी मतलब पर्वत से लेकर नीचे तक की तरफ जब आता है ना, जिसको हम खाई बोलते हैं दो पहाड़ों के बीच का जो एरिया होता है वो घाटी होती, उन्हीं में से जो होकर एक नदी गुजरती थी जो पूरे वेग के साथ समुद्र की ओर जाती थी। पूरी वेग मतलब पूरी तेजी के साथ। अब जाहिर सी बात है पहाड़ से आने वाली नदी जब समुद्र से जाकर मिलेगी तो उसकी रफ्तार तेज रहती है, क्योंकि ढलान से आ रही होती है तो उसकी तेज रहेगी ना रफ्तार। तो वो पूरे वेग यानी पूरी तेजी के साथ आकर वो समुद्र से मिलती थी। नदी और समुद्र के मिलन स्थल पर लहरें दूध सी सफेद दिखाई पड़ती थी। अब पानी से पानी का टकराव हो रहा है तो क्या होता है कि उससे बहुत ज़्यादा झाग बनता है और वहाँ पर सफ़ेदी आ जाती है। जब भी पानी से पानी टकराएगा तो वहाँ पर सफ़ेदी का आना, क्योंकि बहुत मात्रा में हवा उसके अंदर जाती है। जब हवा अंदर जाएगी तो वो झाग के रूप में हमें प्रतीत होने लगती है, बुलबुले उठने लगते हैं ना, तो वो हमें सफ़ेद सफ़ेद दिखाई देने लगती है। अपनी गुफा में बैठा सांप लहरों का गर्जन, आकाश में छिपती पहाड़ियाँ पहाड़ियाँ, नदी, गुस्से भरी आवाज़, सब कुछ देखा और सुना करता था। मतलब सांप जो है वो अपनी गुफा में बैठा सब सुन रहा था, वो उसको सुनाई सबको कहते हैं ना कि सांप के कान नहीं होते, तो यहाँ सुनने का मतलब क्या होता है, सांप कंपन से पहचानता है, यानी कि आसपास घट रही कोई भी जो घटना होती है वो कंपन यानी कि वाइब्रेशन के थ्रू, पृथ्वी पर हो रहे वाइब्रेशन के थ्रू वो कहाँ तक पहुँचती है, सांप तक पहुँचती है और वो सब चीज़ों को समझ लेता है। वह इनके गर्जन तर्जन से स्वयं को सुखी समझता था। मतलब ये जो इनके गर्जन है, ये सब चीज़ें, उन सबको सुखी समझता था कि मैं बहुत खुश हूँ इस परिस्थिति में। और वह अपने आप को सबसे दूर सुखी तथा अपनी गुफा का मालिक समझता था, यही उसका सबसे बड़ा सुख था। तो क्या था वो समझ, वो ये सोचता था कि जहाँ इतनी आवाज़ें हो रही हैं वहाँ कितनी तरह की घटनाएं घट रही होंगी, ये चीज़ होती ना, वहाँ बहुत तरह की घटनाएं घटेंगी, तो अगर मैं उन घटनाओं के बीच गया तो मेरे को, मैं भी चोटिल हो सकता हूँ। तो वो सोचता था मैं इन सब चीज़ों से दूर अपनी गुफा के अंदर बहुत अच्छा हूँ और मैं इस गुफा, जिस गुफा में रह रहा हूँ, मैं इसका मालिक हूँ। वो उसके लिए यही सुखी संसार था, सिर्फ उसकी गुफा तक का सीमित, उसे बहुत अच्छा लगता था। फिर क्या हुआ, एक दिन एक दिन एक बाज खून से लथपथ दशा में गुफा में आ गिरा। उसके सीने पर जख्म थे तथा पंख खून से सने थे। तो एक बाज जो है वो आकर उसकी गुफा के मुहाने पे आके गिर गया। मुहाना मतलब गुफा होता है ना, उसके सामने आके गिर गया। वो उसको जख्म लगे हुए थे और वो बहुत ज़्यादा जख्मी था। कहते हैं ना पक्षियों में लड़ाई होती है, उसी उसी लड़ाई के दौरान वो बाज जख्मी हुआ था और आकर ज़मीन पर गिरा था।
जमीन पर गिरते ही उसने जोर से चीख मारी और धरती पर लौटने लगा। लौटने क्यों? उसको तकलीफ हो रही थी, इसलिए वो जो है तड़पना जिसको बोलते हैं वो लौटने लगा। डरे सांप ने सोचा कि अब जब बाज अपनी अंतिम सांसें गिन रहा है तो उससे डरना बेकार है। अब बाज क्या है, वो सांप का शिकार करता है, ये हम ही सबको पता है। तो भाई बाज को देखकर सांप भी डर गया, लेकिन उसने सोचा अरे ये तो अपनी आंखें सांस आखिरी सांसें गिन रहा है, ऑलरेडी ये इतना जख्मी है, मुझे क्या चोट पहुंचाएगा। तो उसने थोड़ी राहत की सांस ली कि ये मुझे तकलीफ नहीं पहुंचाएगा। अब क्या, सांप घायल बाज के पास पहुंचा और मन ही मन खुश होकर बोला, क्यों भाई इतनी जल्दी मरने की तैयारी कर ली? बाज ने कराह भरते हुए कहा, लगता है मेरी आखिरी घड़ी आ गई है, परंतु मैंने अपनी जिंदगी को जी भर के भोगा है। तो अब सांप आया, अब भाई उसका दुश्मन मर रहा है, बाज का होता है, सांप का दुश्मन होता है। अब वो मर रहा है, आकर के क्यों भैया इतनी जल्दी क्यों मरने की तुमको थी, तुम इतनी जल्दी मर गए। तो उसने जो है ना बड़ा भाई उसको तकलीफ हो रही थी बाज को, तो उसने बोला कराते हुए, नहीं मैंने अपनी जिंदगी जी भर के भी जी है और बहुत अच्छे से जी है, मैं खुश हूँ अपने जीवन से, अब मृत्यु भी आ जाए तो कोई डर नहीं। कहने का मतलब अब मैं आखिरी सांसें लेने जा रहा हूँ और मैं संतुष्ट हूँ कि मैंने इस समय तक अपनी जिंदगी बहुत अच्छे से जी ली है। शरीर में ताकत रहते मैंने हर सुख को भोगा है, मैं यानी कि जब तक मेरे शरीर में ताकत था मैंने हर तरीके का सुख भोगा है, खाना पीना उड़ना हर एक चीज़ तरह का जो सुख होता है वो मैं भोग चुका हूँ। दूर दूर तक उड़ानें भरी हैं, आकाश की असीम ऊंचाइयों को नापा है, पर तुम्हारा दुर्भाग्य है कि तुम जिंदगी भर आकाश में उड़ने का आनंद नहीं उठा पाओगे। तो उसने क्या बोला कि मैंने जो है ना जहां तक मैंने चाहा वहां तक मैंने उड़ा उड़ान भरी है और मुझे बहुत ही इस चीज़ की खुशी है कि मैं बहुत अच्छी तरीके से अपनी ज़िंदगी जी हूँ। लेकिन अब सांप पे अफसोस करते हुए बाज क्या बोलता है, अब देखिए बाज मर रहा है तब भी उसके अंदर इतना साहस है कि वो सांप से क्या बोल रहा है कि तुम तो इस आनंद को कभी अनुभव ही नहीं कर पाओगे, तुम तो जमीन पर रहते हो, तुम आकाश के आनंद को कभी अनुभव कर ही नहीं सकते हो क्योंकि तुम वहां उड़ ही नहीं सकते हो। सांप ने उससे कहा, आकाश को लेकर उसे चाटना है क्या? अब यहाँ पे सांप झुल्लाया, कहता आकाश लेकर मैं क्या करूंगा, मुझे उसमें क्या कुछ खास सुरखाब पड़े जो मैं चाटूंगा उसको। आकाश में आखिर है क्या, तुम्हारा आकाश तुम्हें ही मुबारक हो, मतलब तुम्हें आ, तुम्हें आकाश में उड़ना है, तुम जाओ उड़ो जाके, मुझे तुम्हारा आकाश नहीं चाहिए। मेरे लिए यह गुफा ही भली है, यही मेरे लिए सर्वाधिक सुरक्षित तथा आरामदेह है। सांप को बाज की मूर्खता पर हंसी आ रही थी। अब क्या है, जब वो मर रहा है तो अब वो बोल रहा है कि तुम तो कभी आसमान में उड़ ही नहीं सकते हो। तो सांप क्या बोलता है कि नहीं, तुम्हारा आसमान तुमको मुबारक, मुझे तो अपनी गुफा प्यारी है, मैं यहीं पर रहूंगा और मैं यहाँ पर बहुत सुख से हूं। तो सांप क्या सो कहता है कि बाज कितना मूर्ख है, मरने पे आ गया, मतलब आकाश में लड़ते लड़ते मर रहा है, मतलब वहीं इसको अपनी मृत्यु का एक जरिया मिला, लेकिन तब भी वो आकाश को ही बहुत अच्छा कह रहा है।
वह सोच रहा था आखिर उड़ने और रेंगने में क्या फर्क है। सांप क्या सोच रहा था कि उड़ने और रेंगने में क्या फर्क हो सकता है, ये मैं नहीं समझ पा रहा। भाई जैसे हम जमीन पे चलते हैं वैसे तुम आसमान में उड़ते हो, इसमें फर्क क्या चीज है, ये सांप नहीं समझ पा रहा था। अंत में सभी को मरना ही है। क्या बोला कि अंत आकर सभी मर जाते हैं। मिट्टी का शरीर मिट्टी में मिल जाना है। अचानक बाज ने अपना सिर उठाया और चट्टान की दरारों से गुफा से टपकता पानी, वहां फैली सीलन, अंधकार और कुछ सड़ने जैसी गंध महसूस करी। अब क्या बाज ने थोड़ी हिम्मत करके गर्दन उठाई और गुफा के अंदर देखा। गुफा के अंदर पानी टपक रहा है, सीलन है, बदबू आ रही है। तो ये सारी चीजें वो महसूस करता है, देखता है। उसने चीख भर कर कहा, काश मैं एक बार आकाश में उड़ पाता। तो अब उसने बोला कि ये जो गंदी जगह थी, काश मैं एक बार फिर से उड़ान भर पाता, मुझे इस गंदी जगह पर नहीं मरना है। तो वो क्या सोचता है, काश मैं एक बार और उड़ान भर पाता। बाज की यह करुण चीख सुनकर सांप के मन में आकाश के प्रति इच्छा जाग उठी। अब मरता आदमी जिस चीज की चाह कर रहा है तो सोचो यानी कि वो बहुत कीमती होगी। तो वही चीज यहाँ पर जो है बाज जो है वो मर रहा था और मरते मरते सिर्फ एक कामना कर रहा था कि किसी तरह की मैं आकाश में उड़ जाऊं। तो उसने सोचा यानी कि आकाश में कोई चीज तो है। अब ये सांप के अंदर इच्छा जागनी शुरू हो गई कि काश आसम, आसमान होता कैसा है, जरा हम भी देखें। क्योंकि बाज उसके लिए व्याकुल था। किसके लिए? आसमान में उड़ने के लिए। उसने बाज से कहा, यदि तुम्हें स्वतंत्रता इतनी ही प्यारी है तो इस चट्टान के किनारे से उड़ क्यों नहीं जाते? शायद तुम्हारे परों में इतनी ताकत बाकी हो कि तुम उड़ सको। तो अब सांप ने भी कहा कि ठीक है, अगर तुम वाकई तुम इतना तड़प रहे हो तो इस चट्टान के किनारे पे जाओ। चट्टान ऊंचे पे थी और नीचे समुद्र था। तो उसने कहा कि तुम इस चट्टान के किनारे पे जाओ और वहां से छलांग मारो, हो सकता है तुम्हारे परों में इतनी ताकत हो कि तुम उड़ सको। मतलब जाओ और ऐसे करके जंप मारो तो शायद थोड़ा सा तुम उड़ने लगो। सांप की बातें सुनकर बाज ने में नई आशा जाग उठी। वह दूने उत्साह से घायल शरीर को चट्टान के किनारे तक ले आया। खुले आकाश को देखकर उसने अपने पंख फैलाए और हवा में कूद पड़ा। यानी कि उसको साहस आ गया सांप की बात सुन के, और वो गया चट्टान के किनारे और खुली हवा को देखते ही उसने अपने पंख फैला दिए कि मैं यहां से कूदूंगा और पंख फैला दूंगा तो मैं उड़ जाऊंगा। हवा में कूद पड़ा। उसके टूटे पंख शक्तिहीन हो चुके थे। उसका शरीर पत्थर सा लुढ़कता हुआ नदी में जा गिरा। एक लहर उसे अपनी गोद में समेटे सागर की ओर ले गई। अब क्या था, बाज ने छलांग तो लगा दी मगर वो जख्मी था, उसके पंख पंख जो है वो टूट चुके थे और इसके कारण क्या हुआ कि वो जाकर तुरंत नीचे जो नदी बह रही थी उसमें जाके धम से गिर गया और नदी का जो पानी है वो उसे धकेलता हुआ कहाँ, सागर की तरफ लेके गया, क्योंकि नदी जो है वो सागर की तरफ जाकर मिल रही थी। तो वो सीधे कहाँ ले गया, सागर की तरफ उसके शरीर को धकेल कर ले चला।
बाज की मृत्यु ने सांप को चिंता में डाल दिया। वह सोचने लगा कि आकाश की शून्यता में ऐसा कौन सा आकर्षण छिपा है जिसके लिए बाज ने अपने प्राण त्याग दिए। अब सांप के मन में जिज्ञासा होनी शुरू हो चुकी थी कि एक जिसने आकाश में उड़ने की चाह में अपनी जान दे दी, आखिर इस आकाश में है क्या? तो अब वो धीरे धीरे इसको जानना और समझना चाहता था कि ये क्या चीज है जिसके लिए बाज ने जान दी। आकाश में ऐसा कौन सा खजाना छिपा है, मुझे भी जाकर पता लगाना चाहिए। तो उसने भी हिम्मत बांध ली कि अब मैं चलता हूं कहाँ, मैं भी आकाश में उड़ने चलता हूं, इसी बहाने कम से कम उस आकाश का स्वाद भी चख पाऊंगा। तो उसने कहा चलो इस बहाने अब जमीन पे तो रह ही लिए, चलो आकाश का मजा भी चख ले कि आकाश कैसा होता है, जिस जो है इतना किसी के लिए प्रिय है कि वो मर सकता है उसके लिए। यह सोचकर उसने अपने शरीर को आकाश की शून्यता में छोड़ दिया। मतलब जिस चट्टान से बाज कूदा था उसी चट्टान से क्या हुआ, सांप ने भी छलांग लगा दी और अपने शरीर को एकदम छोड़ दिया। कहते हैं ना कूदते हैं तो हम छोड़ दिया हमने हवा के भरोसे, तो वही काम किसने किया, सांप ने किया। सांप जो है चट्टान के पास आया और उसने छलांग लगा दी। सांप का शरीर क्षण भर के लिए आकाश में चमक उठा। जीवन भर रेंगने वाला सांप छोटी छोटी चट्टानों पे धप से गया जा गिरा। तो क्या हुआ, नीचे बाज भी गिरा था जाके, लेकिन बाज सांप के मुकाबले हल्के होते हैं। तो क्या हुआ, वो थोड़ा सा जाके आगे गिरा, जाके पानी में गिरा। ये क्या हुआ, थोड़ी चट्टानों के पास पानी में जाके गिर गए सांप। सांप का शरीर तो भारी होता है, तो वो गया और जाके तुरंत धप से, मतलब वो थोड़ा सा आगे भी नहीं बढ़ने पाया और तुरंत जो है वहां चट्टानों पे जाकर गिरा। ईश्वर की कृपा से उसकी जान बच गई। इतने ऊपर से गिरा लेकिन तब भी उसकी जान बच गई। सांप सोचने लगा, यदि उड़ने का यही आनंद है तो मैं भर पाया। अब कुछ क्षण के लिए तो क्या हुआ था कि वो नदी में, हवा में जो है वो तैर पाया था, तो उसने जरा देर का आनंद लिया था। तो उसने कहा था, उसने सोचा कि अगर यही उड़ने का आनंद है तो मैं भर पाया, अब मुझे नहीं उड़ना, मैंने कोशिश कर ली, अब मैं नहीं उड़ना चाहता। अब क्या हुआ, मूर्ख पक्षी धरती के सुख से अनजान रहकर आकाश की ऊंचाइयां नापते रहते हैं। मतलब ये जो पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं ये धरती के सुख को जानते ही नहीं है। मैंने तो जान लिया कि आकाश में खूब सारी रोशनी के सिवा कुछ भी नहीं है, वहां शरीर को संभालने या सहारा देने के लिए कोई स्थान भी नहीं है। तो अब ये क्या सांप सोचता है कि मैं इतना जो मेरे लिए आकाश क्या है, सिर्फ एक रोशनी का जरिया है जहां से रोशनी आती है, और वहां पर अगर मैं जाऊं भी तो मेरे शरीर को संभालने या रखने के लिए कोई स्थान भी नहीं है कि मैं कहीं पर अपने शरीर को टिका भी सकूं। बेकार है आकाश मेरे लिए, मेरे लिए कोई मतलब नहीं है उसका। फिर पक्षी धरती के प्राणियों को छोटा क्यों समझते हैं? तो पक्षी वो सोचता है सांप कि आखिर पक्षी जो है वो धरती के जितने प्राणी होते हैं उनको छोटा क्यों समझता है, क्या कारण है?
अब मैं भी धोखा ना खाऊंगा, मैं तो बाज की बातों में आकर ही आकाश में कू, में कूदा था। मरते मरते बचकर मैंने यही जाना कि अपनी खोखल से बड़ा सुख और कहीं नहीं है। तो वो सोचता है, क्या कहता है सांप, मैं तो भर पाया, मैं तो बाज की बातों में आ गया और अपनी जान देने पर उतारी हो गया। किसी तरीके से मेरी जान बची, मेरे लिए तो मेरी खोखल यानी कि मेरी गुफा ही सबसे अच्छी है, मैं अब कहीं ना जाऊंगा। मतलब अब मैं दोबारा आकाश में उड़ने की कोशिश नहीं करूंगा, मेरे लिए यही जगह काफी है। आकाश की स्वच्छंदता से मुझे क्या लेना देना, मुझे आकाश की आजादी से कुछ भी लेना देना नहीं है। अपने प्राणों को खतरे में डालना कहाँ की चतुराई है। सांप सोचने लगा कि आकाश की आजादी प्राप्त करने के लिए बाज ने अपनी जान गंवा दी। तो उसने कहा कि अब मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करूंगा, ऐसे मूर्खता भरा जिससे मेरे प्राणों को खतरा हो। बाद में उसके दिमाग में वही बात घूमने लगी, क्यों एक बाज ने आकाश में उड़ने के इसके लिए अपनी जान गंवा दी। वो बात उसके दिमाग पर बैठ चुकी थी कि ऐसा क्या था, मैंने भी उड़ के देख लिया पर मुझे तो ऐसा कोई मजा नहीं आया। थोड़ी देर बाद सांप ने चट्टान से धीमा संगीत सुना। अब क्या है, सांप जो है नीचे पहुंच चुका था, उसने क्या चट्टानों से थोड़ा धीमे धीमे स्वर सुन रहा था, आवाज आ रही थी धीमी धीमी। क्या था, संगीत के स्वर साफ साफ सुनने के लिए उसने चट्टान के नीचे झांका। अब क्या है, उसने चट्टान के नीचे झांका, आखिर ये संगीत बज कहाँ से रहा है, तो वो थोड़ा सा झांका। चट्टानों को भिगोती लहरें मधुर स्वर में गा रही थी। उनका गीत साहसी तथा मृत्यु से ना डरने वालों के लिए था। तो वो लहरें जब टकरा रही थी चट्टानों से, तो उनसे जो स्वर निकल रहा था वो एक संगीत का स्वर था। और वो लहरें क्या गा रही थी, गा रही थी, ओ निडर बाज, शत्रुओं से लड़ते हुए तुमने अपना कीमती रक्त बहाया है। वो बाज की वीरता के गाने गा रही थी। मतलब यहां पर मरने के बाद भी वो अमर हो गया। क्यों? क्योंकि वो वीर था। तो यहाँ किसकी क्या बोले थे कि बाज जो शत्रुओं से लड़ते हुए जो है अपने कीमती रक्त को उसने बहाया, इतना जो तकलीफ सही, तुम्हारे रक्त की एक एक बूंद जिंदगी को प्रकाशित करेगी और साहसी बहादुर दिलों में स्वतंत्रता तथा प्रकाश के लिए प्रेम पैदा करेगी। तो ये पूरा गीत वो गा रही थी किसकी वीरता में, बाज की वीरता में। साहस और वीरता के गीत जब भी गाए जाएंगे तुम्हारा नाम श्रद्धा और गर्व से लिया जाएगा। उनका गीत मौत से ना डरने वालों के लिए था। तो लहरें जो संगीत गा रही थी वो किसके लिए था, जो मौत से नहीं डरते, अर्थात सांप के लिए नहीं, किसके लिए था, बाज के लिए था। तो यहां पर जो ये पाठ हमको बता रहा है कि वीरता परिस्थिति देखकर नहीं आती, वीरता अंदर से होती है। तो यहां पर परिस्थिति देखने सांप ने थोड़ी देर के लिए वीरता दिखाई, लेकिन फिर वो जो है डरपोक बन गया।
मगर बाज बाज ने आखिरी सांस तक अपनी वीरता को बनाकर रखा। तो ये पार्ट क्या हमको बता रहा है? ये बता रहा है कि वीरता अपने अंदर मुश्किल से मुश्किल परिस्थितियों में बनाकर रखिए, साहसी रहिए, वीर रहिए। परिस्थितियां जो हैं वो आपके लिए परीक्षाएं लेती ही लेती हैं, हर हाल में लेंगी। कभी परिस्थितियां हमारे अनुकूल रहती हैं, कभी प्रतिकूल रहती हैं, और जब प्रतिकूल रहती हैं तो वो समय हमारे लिए होता है अपनी वीरता और साहस और बुद्धि को बनाए रखने के लिए, जैसा कि बाज ने किया। सांप तो निडर था, उसने कोशिश तो करी और जान बच गई, तो उसके बाद दोबारा उसने दोबारा वो कार्य ना करने के लिए कसम खा ली। तो इस तरीके से ये पाठ हमने पढ़ा, समझा और बहुत कुछ सीखा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। इसके प्रश्न उत्तर लेकर हम थोड़ी देर में आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.